नमस्कार दोस्तों, गौर्वर्मन्ट अप इंडिया की ओर से सेंट्र बोर्ड अप डायक टेक्सेज ने आज दिना 9 सितंबर 2021 को ITR फाइलिंग की डूरेट्स में कुछ फर्दर एक्स्टेंशन्स यानि डूरेट में बढ़ोतरी किये ये डूरेट की बढ़ोतरी दोस्तों क्या है, इसका हम पर क्या फरक पड़ सकता है, आएए आज की इस वीडियो में यही पॉइंट आपके समखश रखने की कोशिश करता हूँ तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं, रिवीजन इन रेगुलर आईट्यार डूरेट्स के जो आप रेगुलरली अपने आईट्यार्स भरते हैं, इंकम टेक्स रिटन बरते हैं, उनकी डूरेट्स में क्या परिवर्तन आया है, मैं आपके सामने तीन बाइफरकेशन रख वो क्या था? और आज की डेट में 9 सितंबर 2021 को जो CBDT के और से प्रेस रिलीज आया है, उसमें नई डेट क्या दी गई? नॉर्मल करदाता, जो अपनी रिटन बरने के लिए 31 जुलाई 2021 तक लाइबल थे, उनको पहली एक्स्टेंशन दी गई थी 30 सितंबर 2021 को, इसलिए सर इस सितंबर महिने में काफी हल चल हो गई ITRs बरने के लिए, अब ऐसे सभी करदाता, जिनने 30 सितंबर 2021 तक करके लिए, अब बात करता हूं दोस्तों, उन अससीस की, जिनके केस में, चाहे टेक्स ओडिट या किसी लॉग की वज़े से कोई ओडिट एपलिकेबल है, तो उनको ओरिजिनली रिटर्न बरने की डूडेट होती थी 31 सक्टुबर, मैं 2021 में जारी हुए सर्कुलर से उनको दे दी गई 30 November 2021, और अब उनकी भी डूडेट बढ़ा करके कर दी गई है 15 February 2022, तीसरी केटेगरी जो ज्यादा तर जनता-जनारदन के काम की नहीं होगी, पर मेरा पॉइंट बनता है कि मैं आपके समख्षुस को भी क्लियर करूं, ऐसे अससीस, जिनने ट्रास्वर की एक रिपोर्ट अपलोड करनी होती है, जिसे हम टीपी रिपोर्ट बोलते है, अंडर सेक्शन 92E, उनके लिए डूडेट होती थी, नामल में 30 November 2021, जिसे पहले 31 December किया गया था, अब उनको भी फर्दर एक्स्टेंशन 28 February 2022 तक दे दिया गया है, तो आइधर नाव यार सपो यार लाइबल to file the return by 28th of F 2022, यानि इन डेट्स तक अगर आप रिटर्न बढ़ देते हैं, जिने बढ़ा करके किया गया है, तो आपको किसी प्रकार से section 234 F में फीज नहीं लगेगी, ये मुख्य benefit हमें समझना है, साथी साथ दोस्तों, revision in tax audit due dates भी किया गया है, assessment year 2021 के लिए, क्या है वो revision, original date हुआ करती थी 30 सितंबर 2021 tax audit filing की, form 3 CD, अब वो tax audit की reporting की date पहले मई 2021 में बढ़ा के कीती, सरकार ने 31 सक्टूबर, अब सर सारी 3 CD की report, tax audit report upload हो सकेंगी 15 जनवरी 2022 तक, इसी को मैं ऐसा भी बोल सकता हूँ कि मानलीजी आप trust है और आपके case में form 10B upload होता है, तो form 10B आपका 15 जनवरी 2022 तक upload हो जाना चाहिए, परंतु मेरी ये बात तभी लगेगी जिनके case में कोई form, income tax law के procedure के हिसाब से, ITR फाइल करने के संदर में महत्पूर्ण है, और वो ITR फाइल करने से पहले भरा जाना चाहिए, तो, अब बात करता हूँ दोस्तों आपसे revision in last date of filing belated और revised ITR for the assessment year 21-22, यानि वित्वर्स 2020-21 के लिए, जब हम आज बैट करके ITR बर रहे हैं, say assessment year 21-22, तो उसकी last से last return कब फाइल हो सकती है, अगर आप regular time limit में नहीं बर पाए, तो original last date revised return की या belated return की थी 31 December 2021, जिसे बाद में मई 2021 में बढ़ा के किया गया 31 January 2022, और अब वो due date बढ़ा के कर दी गई है 31 March 2022, तो एक प्रकार से March 2022 तक भी, आपसे for example, आपकी regular due date आ रही है 31 December, और अब आप 31 December के बाद, 31 March तक यानि तीन मेने और मिलेंगे belated return के, अगर आप belated return उस period में भी भर देते हैं, तो ऐसी परिस्टती में आपको 234 F की fees अगर applicable हो, जो 1000, 5000, 10,000 हो सकती है, उसके साथ भी आप अपनी belated return फाइनली 31 March 2022 तक भर सकते हैं, हाँ, revised return के case में दोस्तों एक कह सकता हूं, अगर original return आपने, जो अभी मैंने due dates discuss करी, उनके अं और उस परिस्टती में आपको 234 F की fees नहीं लगे गी, दोस्तों, revision and transfer pricing report due date, हला कि मैंने पहले भी बोला कि transfer pricing का point बहुत ज्यादा जनता जनार्दन से जुड़ा नहीं है, पर quickly आपके सामने रखता हूं, कि TP report जो section 92 E में जाती है, उसके original due date थी 31 October, जैसे माई 2021 में बढ़ा क किया गया 30 November, और finally अब revised due date कर दी गई है, 31 January 2022, दोस्तों, यहां एक बहुत important point आपके सामने रखना चाहता हूं, जो generally ignore हो जाता है, कि where the self-assessment tax liability exceeds Rs. 1 lakh, for the purposes of computing interest in the section 234 A, the due date shall be record as the original due date only, it means what, say for example, किसी का self-assessment tax, after reducing TDS, TCS, advanced tax, जो tax due बढ़ता है, उसे हम self-assessment tax बोलते हैं, मान लीजे वो 1.5 लाग बच रहा है, और अब extended due date वो 31 December की out करने वाले हैं, या उनके किसी वज़े से 31 December तक ही return बर रही है, अब उनकी original due date थी 31 July, और वो सर्जन return बर रहे हैं 31 December, तो basically उनने 234 F की fees तो नहीं लगे लेकिन क्योंकि उनने 31 July से return late करी है, तो अगस, सितंबर, अक्टूबर, नॉम्बर, दिसंबर, पांच वहीने का section 234 A में उनको ब्याज देना पड़ेगा, तो ये point उन लोग लिए बहुत important है, जिनका self-assessment tax liability एक लाग से जादा है, वो ये सुनिश्यत करें कि चाहे due date बढ family भर ले, दोस्तों अपने इस discussion को समाब करने से पहले एक बात ये जरूर आपके सामने रखना चाहूंगा, कि due date extension का benefit बहुत सारे cases में उन अससीज के लिए हो जाता है, जिने capital gain account scheme में पैसा जमा कराना था, तो अब आपके पास में capital gain account scheme जमा कराने के लिए एक प्रकार से अ और अगर आप नई property नहीं करीद पाते तो फिर आप capital gain account scheme में उस पैसे को जमा करा दे, लेकिन section 54 EC में 6 मेने का जो time period था, वहाँ कोई extension का benefit आप इस extension से मेरी opinion में नहीं ले सकते, तो मैं आशा करता हूं दोस्तों, due date का ये extension, इसका फाइदा जनता जनारदन को मिलेगा, और भारत सरकार अपने portal को भी जल्दी ही Infosys company के थुरू दुरूस्त करा करके जनता के सामने लाएगी ताकि जनता को जो एक desired benefit होना चाहिए इस नए portal का वो जल्दी से जल्दी पहुँचे और जनता जनारदन को जो भी relief मिल सकती है या जो भी a quick response मिल सकता है IT department के ओर से वो भी मिलता रहे तो मुझे सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों जैहिए